स्टार्ट करते हैं बेटा। आज का जो हमारा टॉपिक है इसका नाम है कंस्ट्रेंड मोशन। अब ये जो Constrained Motion नाम का टॉपिक है ये आपका कनेक्टेड मोशन से ही रिलेटेड है, बट इसमें थोड़े से एडिशनल कॉन्सेप्ट्स लगते हैं। Constrained Motion क्या मतलब है इसका? Constrained Motion का मतलब है, कंस्ट्रेंड का मतलब क्या होता है? कंस्ट्रेंड का मतलब होता है रिस्ट्रिक्टेड। कंस्ट्रेंड का मतलब है <clears throat> restricted. तो अगर मोशन किसी तरह से रिस्ट्रिक्ट कर दें हम, जो पुली सिस्टम होता है उसका मोशन या किसी भी सिस्टम का मोशन अगर हम किसी डायरेक्शन में या किसी चीज से रिस्ट्रिक्ट कर दें तो इसको हम क्या बोलते हैं? Constrained Motion. Restrict करते कैसे हैं, रिस्ट्रिक्ट करने का क्या मतलब है, उस पर ध्यान दो। इसको एक एग्जाम्पल से समझाता हूं, प्लीज ध्यान दीजिएगा, एक एक वर्ड पे टाइम मिलेगा पूरा लिखने का, पहले समझने पे 100% फोकस। सपोज करो आपके पास ये वॉल है और साथ में ग्राउंड। ये एक छोटा सा प्यारा सा सिस्टम है, ग्राउंड और वॉल दो चीजें हैं। आपने क्या किया, एक ब्लॉक है आपके पास, ये एक ब्लॉक है, एक पुली कनेक्ट किया और एक वायर से इसको जोड़ दिया ऐसे। सिचुएशन दिखी? मैंने क्या किया, इस वायर को पुली से जोड़ा, इस पुली को मैं राइट साइड पे फोर्स लगाता हूं, अप्लाइड फोर्स, इसको मैं राइट साइड खींचता हूं। ये है वो रिस्ट्रिक्शन। क्या है ये रिस्ट्रिक्शन? यहां पे हमने स्ट्रिंग को एक जगह पे बांध दिया। बांध दिया मतलब अभी जब आप मोशंस पढ़ रहे थे तो कैसे होते थे कि पुली में एक तरफ से स्ट्रिंग नीचे जाती है तो दूसरी तरफ से ऊपर आती है, तो एक बॉडी अगर ए एक्सेलरेशन से गिरती है तो दूसरी बॉडी ए एक्सेलरेशन से ऊपर उठेगी। अब ऐसा नहीं होगा, अब हमें रिस्ट्रिक्शन कर दी, हमने दूसरे एंड को टाई कर दिया, बांध दिया। जब बांध दिया तो क्या होगा, ये तो आगे खींचेगा पर ये खींच नहीं सकता। सिचुएशन समझ में आई? पहले ये बताओ, ऑनलाइन सबको सिचुएशन क्लियर है बेटे? हुआ क्या सिचुएशन में?
Yes sir.
Now अब जरा ध्यान देना, इसकी लेंथ की बात करते हैं। मैंने कुछ पॉइंट्स लिए, इस पॉइंट को मैंने ए मान लिया, इस पॉइंट को मैंने बी मान लिया। ध्यान से सुनिएगा, इस लेंथ को L1 बोल दिया, यहां से यहां तक की लेंथ को, यहां से यहां तक की लेंथ को L2 बोल दिया। So total length of string कितनी होगी? टोटल लेंथ ऑफ स्ट्रिंग कितनी हो जाएगी? L1 plus AB की आर्क लेंथ प्लस L2। मानते हो? L1 plus A से B का ये जो आर्क है ये लेंथ प्लस L2, ये टोटल लेंथ हो जाएगी। अब अगर मैं इस सिस्टम को आगे धक्का देता हूं तो होगा क्या? प्लीज पे अटेंशन, ध्यान से देखिएगा। मैं इसी सिस्टम को अब आगे धक्का दे दूं तो क्या होगा? फोर्स जो मैंने लगाई है उससे क्या होगा? Let's see. ये ब्लॉक था, ये पुली था, ये स्ट्रिंग हमने बांधी हुई थी। इस पुली को थोड़ा सा, एक सेकेंड, ये ओरिजिनल पोजीशन थी पुली की, स्ट्रिंग के साथ ये ओरिजिनल पोजीशन थी। मैंने आगे खींच लिया तो अब ये यहां चला जाएगा, ब्लॉक भी आगे आ जाएगा और ये पुली की ओवरऑल लेंथ अब ऐसे हो जाएगी। मानते हो ऐसा ही होगा सिस्टम जब मैं इसको आगे खींचूंगा? मानते हो बेटे सारे? सब बच्चों को यहां तक बात समझ में आई? बेटे जवाब दिया करो प्लीज। यहां तक सबको बात क्लियर हुई?
Yes sir.
मैंने बोला मैंने इसको जब आगे खींचा तो ये अपनी पोजीशन से आगे चला गया, ये ब्लॉक अपनी पोजीशन से आगे चला गया। अब total length of string is this, this length will always remain constant, this length will never change. Overall length तो चेंज नहीं होगी ना, रस्सी जितनी टोटल लेंथ है रस्सी की लेंथ तो उतनी ही रहेगी, वो नहीं चेंज होगी। मतलब अगर सपोज मैंने बोला ये पुली आगे चला गया, let's say XP length, XP pulley की लेंथ आगे, यहां पे भी लेंथ आगे बढ़ गई एक्सपी, ये आगे चला गया let's say x one, जरा ध्यान से देखिएगा मैंने क्या बोला, दोबारा सुनो। मैंने बोला पुली पहले ऊपर लेंथ थी L1, अब वो XP आगे चला गया तो ऊपर लेंथ XP बढ़ गई, नीचे इत-, इतनी लेंथ इधर बढ़ गई XP, और ये आगे चला गया तो यहां से लेंथ कम हो गई X1। मानते हो कि नहीं? सो, अब जो टोटल लेंथ होगी, अब जो टोटल लेंथ होगी, पहले वो A पे था, अब वो A dash पे आ गया, B dash पे आ गया। अब जो लेंथ होगी वो क्या होगी? L1 plus XP plus A dash B dash की arc length plus XP plus L2 minus X1। Yes और no?
Yes sir.
L2 length पहले थी, अब ये X1 आगे चला गया तो ये हो गई L2 minus X1। पुली आगे गया, ये लेंथ कितनी बढ़ गई? XP। टोटल लेंथ हमेशा सेम रहेगी, मतलब इन दोनों को अगर मैं इक्वेट कर देता हूं, इन दोनों को अगर मैं इक्वेट कर देता हूं, क्योंकि ओवरऑल लेंथ सेम, सेम रहेगी, तो हम लिख सकते हैं L1 plus AB की arc length plus L2 is equal to L1 plus XP plus A dash B dash arc length plus XP plus L2 minus L1। Cancel होके आपके पास आएगा, सब कुछ कैंसिल हो जाएगा, L1 L1 cancel, L2 L2 cancel, A dash B dash और आर्क लेंथ कैंसिल, आपके पास बचेगा 2xp minus x one equal to zero, मतलब x1 आ गया 2xp, x1 आ गया 2xp। मतलब, मतलब ये जो ब्लॉक है ये कितना आगे जाएगा? अगर पुली लेट्स से 2 सेंटीमीटर आगे जाएगा तो ये ब्लॉक 4 सेंटीमीटर आगे जाएगा, डबल आ रहा है, मतलब इसकी वेलोसिटी क्या होगी? डबल, मतलब इसकी एक्सेलरेशन क्या होगी? डबल। एक तो ये अप्रोच होती है सोचने की जिसमें आप लेंथ को इक्वेट करते हो, ये थोड़ी सी टीडियस अप्रोच है। एक आसान अप्रोच देखो, ध्यान देना बेटा, इसी को करने का एक आसान अप्रोच देखना, मैं अगले पेज पे करता हूं अनदर अप्रोच, वो ज्यादा आसान है, उसको सोचना आसान है, ध्यान देना। अप्रोच नंबर 2, ये सिंपल अप्रोच है, ये ज्यादा आसान है, ध्यान देना। मैंने बोला ओवरऑल लेंथ सेम रहेगी, since overall length remains same, this implies that change in length of string is zero. Overall length same रहेगी तो चेंज इन लेंथ जीरो होगी। मतलब अगर if pulley moves right hand side by distance xp and block moves right hand side by x1, then ध्यान दीजिएगा इसमें दो सेक्शंस हैं वायर के, एक ये सेक्शन ये, एक सेक्शन ये। इसको मैं नाम दे देता हूं ओ, इसको नाम दे देता हूं C। Then change in length in OC will be plus XP। हाँ कि ना? ध्यान दो, ओ, OC नहीं, OA, OA is plus XP। ध्यान दो बेटा, सब छोड़ो, मैंने बोला पुली आगे गया XP length, पुली अगर XP length आगे गया तो ये जो स्ट्रिंग है ये कितनी बढ़ जाएगी, XP बढ़ जाएगी। इतनी बात मानते हो? जब पुली XP length आगे गया तो यहां लेंथ कितनी बढ़ गई, XP बढ़ गई। तो O से A जो पहले था वो O से A तो रहेगा, प्लस XP साथ में हो जाएगा, तो उसकी चेंज इन लेंथ कितनी हो जाएगी, प्लस XP। इतनी बात सबको समझ में आती है?
Yes sir. Yes sir.
दूसरा, अब BC पे आओ, ध्यान से सुनना इसको। Change in length in BC, BC section में कितनी लेंथ चेंज होगी? पुली आगे गया तो पुली की वजह से इसकी लेंथ इंक्रीज हो रही है, तो पुली का इंक्रीजिंग इफेक्ट है। ये ब्लॉक राइट साइड जाएगा, ब्लॉक के राइट साइड जाने से इसकी लेंथ कम हो रही है, तो इस ब्लॉक का डिक्रीजिंग इफेक्ट है। इस वायर की लेंथ में इंक्रीजिंग इफेक्ट किसका है? पुली के आगे जाने से। अगर सिर्फ पुली आगे मूव करता तो ये वायर बढ़ जाती, ब्लॉक आगे गया तो ये वायर घट गई। तो पुली का इंक्रीजिंग इफेक्ट है वायर में और ब्लॉक का क्या है, डिक्रीजिंग इफेक्ट। तो इंक्रीजिंग इफेक्ट तो क्या करोगे, ऐड कर दोगे, प्लस रखोगे, और डिक्रीजिंग इफेक्ट है तो क्या करोगे, माइनस में लिखोगे। तो plus XP minus X one. So total change in length कितना हुआ, total change XP plus XP minus X one is equal to zero, क्योंकि चेंज नहीं होता, तो two XP is equal to X one.
इसको अगर मैं डिफरेंशिएट करूँ तो twice velocity of P is velocity of first object. इसको दोबारा डिफरेंशिएट करें, twice acceleration of P is acceleration of first object. ये एक्सेलरेशंस वगैरह निकालने के काम में आता है। अभी क्वेश्चन की फॉर्म में करके दिखाऊँगा, इतनी बात समझ में आती है?
Yes sir.
एक बार दोबारा दोबारा देखते हैं। मैंने क्या बोला, ध्यान देना, ये L1 length है, ये आर्क लेंथ है, ये L2 length है, ये टोटल लेंथ है। टोटल लेंथ सेम रहती है। अब ये आगे चला गया XP, तो यहाँ पे लेंथ हो गई L1 plus XP। ये क्योंकि आगे गया था XP, तो नीचे कितना हो गया XP, आगे बढ़ गया, और यहाँ लेंथ कितनी हो गई L1, L2 पहले थी और ये ब्लॉक आगे चला गया तो L2 में से X1 कम हो गया। सो अब इसकी लेंथ कितनी हो गई L1 plus XP plus arc plus XP plus L2 minus XP, uh, X1। Total length equate कर दी, मेरे पास वही रिलेशन आ गया जो अगले पेज पे मेरा दूसरे मेथड से रिलेशन आया हुआ है। इसको डिफरेंशिएट करोगे वेलोसिटी और एक्सेलरेशन निकल जाएगा। क्या यहाँ तक सबको समझ में आता है बेटा? क्वेश्चन Complete numbers के साथ क्वेश्चन करके दिखाऊं, नंबर्स के साथ इसका क्वेश्चन करते हैं, फिर आपको टाइम दूँगा इस क्वेश्चन को लिखने का।
Yes sir.
नंबर्स के साथ इस क्वेश्चन को देखिए, नंबर्स के साथ इस क्वेश्चन को देखते हैं। बाकी ये वाला मेथड एक बार दोबारा समझ लो। मैंने क्या बोला, ये ब्लॉक आगे गया, एक्सपी आगे गया, XP, P for pulley, XP relevant नाम लोगे, सोचना लिखना आसान रहेगा। एक्सपी आगे गया तो ये ऊपर वाली लेंथ में कितना इंक्रीजिंग इफेक्ट आया एक्सपी का, नीचे पुली आगे गया, ब्लॉक भी आगे गया, पुली आगे गया तो इस वायर में कितना इंक्रीजिंग इफेक्ट आया एक्सपी का, और इस वायर में कितना डिक्रीजिंग इफेक्ट आया एक्स वन का। तो इंक्रीजिंग इफेक्ट है तो एक्सपी, डिक्रीजिंग इफेक्ट है तो माइनस एक्स वन, दोनों को ऐड करो, टोटल कितना हो गया जीरो। अभी तो मैं पूरा वर्ड्स में लिख रहा हूँ, जब न्यूमेरिकल फॉर्म में आएगा तो मैं डायरेक्टली लिखूँगा, दिखाता हूँ कैसे। जैसे सपोज करो आपको क्वेश्चन दिया, यही वाला क्वेश्चन लूँगा, नंबर्स डाल देता हूँ, find tension in string and acceleration of pulley and, uh, block. System ऐसा ही है, वही सेम क्वेश्चन बना रहा हूँ, मैं नंबर डाल दूँगा। ये ब्लॉक है 5 केजी, ये पुली, ये स्ट्रिंग, इधर फोर्स लगा रहे हो आप लेट्स से 20 न्यूटन। पुली का मास भी ले लेते हैं 2 केजी। पुली का मास भी दिया हुआ है, नहीं भी दिया होता तब भी चलता, पुली का मास भी गिवन है। अब इस पे फोर्सेस, फोर्सेस मार्क करो, इधर लगेगा टी, इधर लगेगा टी, इधर लगेगा टी, इधर लगेगा टी, एक ही टेंशन होगी। ये बात समझ में आती है? टेंशन्स वगैरह क्लियर है? फोर्स की डायरेक्शन सबको क्लियर है? नाउ इक्वेशंस बनाते हैं, इक्वेशंस बनाते हैं। एक्सेलरेशंस की बात करनी पड़ेगी। क्या बोला मैंने? इसकी एक्सेलरेशन अगर ए है तो इस ब्लॉक की एक्सेलरेशन होगी टू ए। एक्सेलरेशन पुली की अगर ए है तो ब्लॉक की एक्सेलरेशन क्या होगी? टू ए, डबल होगी इसकी एक्सेलरेशन। अभी पिछले पेज पे हमने प्रूव किया, डबल होगी इसकी एक्सेलरेशन, इसकी ए तो इसकी टू ए। अब आ जाते हैं पुली के लिए। फॉर पुली, पुली का एफबीडी बनाते हैं, पुली का फ्री बॉडी डायग्राम। ये रहा पुली को पॉइंट मास की तरह लिखा, राइट साइड पे 20 न्यूटन, पीछे की तरफ है दो टेंशंस, एक ऊपर वाले फेस पे एक नीचे वाले फेस पे, टू टी, और ये आगे जा रहा है ए एक्सेलरेशन से। दूसरा इस ब्लॉक पे आते हैं, ब्लॉक के लिए बनाते हैं एफबीडी, ये पॉइंट, ब्लॉक के लिए टेंशन राइट साइड, पीछे कोई फोर्स नहीं, राइट साइड पे एक्सेलरेशन टू ए, बाकी नॉर्मल रिएक्शन को वेट तो बैलेंस कर ही रहा है। ये सिचुएशंस हो गई। अब आ जाते हैं इसकी इक्वेशंस पे। इसकी इक्वेशन बनाओ, राइट साइड पे मोशन है, right force minus left force equal to net force. Pulley का मास कितना है? टू के जी एम ए। इस ब्लॉक पे आ जाओ, right force minus nothing is equal to net force. Net force यहां पे कितनी है? फाइव के जी का ऑब्जेक्ट है, ये टू के जी का था, फाइव के जी का ऑब्जेक्ट है, तो फाइव इंटू एक्सेलरेशन इसकी हो गई टू ए। क्या ये समझ में आता है बेटा? इक्वेशंस क्लियर है? इक्वेशन सबको क्लियर है? इवान, कामना, वंश, याशिका, इक्वेशन क्लियर है बेटे?
Yes sir.
Yes, sir.
Now substitute करो सेकंड को फर्स्ट में, substitute second in first, 20 minus two T, ये टेन ए है, पुट करूंगा twenty A is equal to two A, so twenty is equal to twenty two A, acceleration आ गया ten by eleven metres per second square. ये किसकी एक्सेलरेशन है? ए एक्सेलरेशन है। अभी आते हैं वैल्यू पे, बाकी टेंशन की वैल्यू सब्सटीट्यूट करो, टी कितना आ गया? Ten times A, so hundred by eleven newton.
So acceleration of pulley कितना हुआ? एक्सेलरेशन ऑफ पुली कितना है? A, which is 10 by 11 meters per second square. Acceleration of block, block की एक्सेलरेशन कितनी है? 2a, 2a मतलब 20 by 11 meters per second square. समझ में आ गई बात? सो ये सिचुएशन दोबारा इसमें ए और 2a आप क्वेश्चन में कैसे रिप्रेजेंट करोगे? आप सीधा बोलोगे इसमें एक सेक्शन है, सेक्शन 1, सेक्शन 2, फिर let pulley moves right hand side by x1, xp, let block moves right hand side by x1. So change in length, इसको फर्स्ट सेक्शन है ना, एक काम करते हैं इसको डेल्टा एल वन लिख लेते हैं, डेल्टा एल वन अभी आपके नॉलेज के लिए लिख रहा हूं, this is change in length in first section. जो ऊपर मैंने फर्स्ट सेक्शन बनाया वो हो गया plus XP, change in length in second section, इसको नाम दे दिया डेल्टा एल टू, ये हो गया एक्सपी का एडिंग इफेक्ट और एक्स वन का decreasing effect. Total change is zero, so delta L one plus delta L two is equal to zero, XP plus XP minus X one equal to zero, so twice of XP is x one. मतलब दो बार डिफरेंशिएट करने के बाद accel-, acceleration of block, acceleration of block is twice the acceleration of pulley. ये लिखना पड़ेगा, उसके बाद ये काम होगा। यहां पे ये एडिशनल काम हो जाता है। कंस्ट्रेंड आ गया, कंस्ट्रेंड क्यों आया? क्योंकि आपने यहां पे रस्सी को बांध दिया था, अब ये फ्री टू मूव नहीं है। अभी और केसेस करते हैं, इतना पहले तमीज से लिखिए, कोई स्टेप नहीं समझ में आता अब भी के अभी पूछिए। और केसेस देखते हैं इसके, अगर रहता है तो आप बाद में लिख लेना बेटा। और केसेस देखते हैं कुछ। लेट्स सपोज सिस्टम ऐसे है, ये एक ब्लॉक, ब्लॉक ए, ये पुली, यहां एक और पुली, इधर सीलिंग से अटैच कर दिया, कंस्ट्रेंट हो गया। यहां पे एक और मास, ये बी ब्लॉक, ये मान लिया टेन के जी, ये गिवन है लेट्स से फाइव के जी। पुली का मास ले लेते हैं टू, अ, थ्री के जी, पुली का मास है थ्री के जी। ये सिस्टम दिया है। अब इस सिस्टम में सबसे पहले आपको क्या निकालना पड़ेगा? सबसे पहले आपको सॉल्व करने से पहले, कुछ भी करने से पहले एक्सेलरेशंस देखनी पड़ेंगी, किसकी कितनी होंगी। एक्सेलरेशन का इफेक्ट प्लीज ध्यान देना, ध्यान देना, मैं शॉर्ट में करूंगा जितना मिनिमम शॉर्ट कर सकता हूं। मैंने तीन लेंथ मान ली, ये एल वन लेंथ, ये एल टू लेंथ और ये एल थ्री लेंथ। आपके लिख के दिखा रहा हूं, इसको आप ओरली और फटाफट करोगे और रफ में करोगे, जल्दी जल्दी करोगे, दिखाने नहीं होते ये स्टेप। आप सीधा लिखोगे इसकी ए है, इसकी डबल हो गई, इसकी ए है, इसकी ट्रिपल हो गई, अभी ट्रिपल फोर टाइम्स वो वाली भी आएंगी, बट फ्रैक्शन वाइज ये शो नहीं करना होता, चाहो तो कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। अब फर्स्ट वाले सेक्शन में if block moves down, block B, if block B, B block moves down by XB, then pulley also moves down by XB. ये मानते हो? अगर ब्लॉक XB डिस्टेंस नीचे आए, ये भी XD distance, XB distance नीचे आएगा, क्योंकि ये लेंथ तो सेम ही रहेगी ना। ब्लॉक, ये पुली जितना नीचे आएगा उतना ये ब्लॉक नीचे जाएगा, नीचे आएगा। Let block A moves towards right by XA. ये ब्लॉक XA लेंथ आगे चला गया। अब मुझे आप बताओ फर्स्ट वाला सेक्शन में कितना चेंज इन लेंथ आएगा? इस फर्स्ट वाले सेक्शन में, इस फर्स्ट वाले सेक्शन में डिक्रीजिंग इफेक्ट है किसका? ए का। तो ए जब आगे जाएगा XA लेंथ, तो फर्स्ट वाली में कितना चेंज आएगा बताओ प्लीज। फर्स्ट वाली लेंथ में कितना चेंज आएगा? अगर A block XA length आगे गया तो फर्स्ट वाली लेंथ में कितना चेंज आएगा? आवाज नहीं आई बेटे। बाकी बच्चे, एक अनुगुण कितना जाएगा बेटा?
Sir L one minus X A.
बेटा आगे कितना जाएगा, मैं फाइनल लेंथ नहीं पूछ रहा हूँ, चेंज इन लेंथ पूछ रहा हूँ। तो अगर ये एक्स ए लेंथ आगे गया तो चेंज इन लेंथ कितना हुआ, एक्स ए हुआ ना। फाइनल लेंथ नहीं पूछा मैंने, फाइनल लेंथ वही होगी जो आप बोल रहे हो L one minus X A. मैं बोल रहा हूँ चेंज इन लेंथ कितना होगा, तो चेंज इन लेंथ कितना होगा, एक्स ए। सो और प्लस होगा या माइनस होगा ये बता, इंक्रीजिंग इफेक्ट है डिक्रीजिंग इफेक्ट है? माइनस, डिक्रीज हो रहा है, राइट साइड जा रहा है, माइनस एक्स ए। अब आ जाओ सेकेंड लेंथ पे, ये वाली डंडी पे, डेल्टा एल टू, ये पुली नीचे जा रहा है कितना, एक्स बी, एक्स बी, तो इस सेक्शन की लेंथ बढ़ेगी सिर्फ प्लस एक्स बी, बिल्कुल सही, ये नीचे गिरेगा plus X B. Third section की लेंथ बताओ, ये थर्ड सेक्शन है, ये जब पुली नीचे गया तो इसकी लेंथ भी बढ़ेगी, कितनी बढ़ेगी, Plus x B, बिल्कुल सही।
X B.
टोटल चेंज कितना बताया, जीरो। टोटल चेंज कितना हुआ इस वायर का, जीरो, मतलब minus X A plus X B plus X B कितना हो गया, जीरो। तो एक्स ए किसके बराबर आ गया, ट्वाइस ऑफ एक्स बी, मतलब डिफरेंशिएट करेंगे तो वेलोसिटी ऑफ ए आ गया ट्वाइस वेलोसिटी ऑफ बी, मतलब एक्सेलरेशन ऑफ ए आ जाएगा twice the acceleration of B. मानते हो बेटा? सब बच्चों को ये बात समझ में आती है?
Yes sir. Yes sir.
अब देखो, अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। फोर्सेस मार्क करो, इस पे नीचे लग रहा है टेन जी, ऊपर है टेंशन टी वन, इसकी टेंशन नीचे T one, T two, T two, T two, और कोई फोर्स नहीं। अब आ जाते हैं एक्सेलरेशंस पे। सो ए की एक्सेलरेशन डबल है बी से, तो अगर ये ए एक्सेलरेशन से नीचे गिर रहा है तो ये राइट साइड कितनी एक्सेलरेशन से जाएगा, डबल एक्सेलरेशन से। ए की acceleration is double acceleration B की, तो एक्सेलरेशन ऑफ ए बी अगर मैं नीचे ए मानता हूँ तो इसकी एक्सेलरेशन कितनी हो गई, टू ए। अब एफबीडी बनाते हैं, एफबीडी ऑफ बी, बी का एफबीडी बनाओ। बी का एफबीडी क्या होगा, नीचे लग रहा है कितना, टेन जी, ऊपर लग रहा है टी वन और सिस्टम आ रहा है नीचे ए एक्सेलरेशन से, तो इसकी इक्वेशन क्या बनेगी, ten G minus T one equal to ten A, first equation. अब आ जाओ पुली पे, एफबीडी ऑफ पुली, पुली पे T1 नीचे, पुली का वेट मार्क करना भूल गया, T1 नीचे और वेट भी नीचे, 3g भी नीचे, पुली का वेट भी नीचे 3g और दो टेंशन ऊपर 2T2 और पुली नीचे गिर रहा है ए एक्सेलरेशन से, तो इसकी इक्वेशन क्या बनी, T1 plus three G minus two T two equal to three A. ये हो गई इक्वेशन नंबर टू। अब आ जाओ ब्लॉक पे, F B D of block A, right side motion है T2 और एक्सेलरेशन डबल, वेट कितना फाइव के जी, लेफ्ट में कुछ नहीं, इसकी इक्वेशन बनेगी T two minus zero equal to five into two A, number three. क्या ये समझ में आता है?
Sir.
अब इसके बाद, अब इसके बाद और कुछ नहीं है, इसके बाद सॉल्विंग है सिर्फ। मतलब अब इसमें मैं क्या करूंगा, फर्स्ट इक्वेशन से T1 निकालता हूं, थर्ड से T2 निकालता हूं, सेकंड में सब्सटीट्यूट कर देता हूं। फर्स्ट से T1 निकालो, सो T1 कितना आया, इसको फर्स्ट बोल देंगे, ten G minus ten A. Third से निकाल चुके हो, substitute one and three in two, substitute first and third in second. T1 that is 10g plus 10, minus 10a plus 3g minus twice of T2. T2 क्या है 10a, twice of T2 हो गया 20a is equal to 3a. Solve करो 33a और लेफ्ट साइड पे कितना आया 13g, तो a की वैल्यू आ गई 13 by 33 g. A आ गया, समझ में आ गया। A को बैक सब्सटीट्यूट करके टेंशंस निकाल सकते हो। लॉजिक क्लियर, अप्रोच समझ में आई, बेसिक Constrained Motion क्लियर हुआ सब बच्चों को क्लियर है?
तो सर एक डाउट है कि वो टू टे टू ए क्यों है एफ बी डी ऑफ ए में?
बेटा ये मैंने प्रूव क्या किया, ए की एक्सेलरेशन डबल ऑफ बी की, तो अगर बी ए एक्सेलरेशन से नीचे गिर रहा है तो ए कितनी एक्सेलरेशन से जाएगा, टू ए से जाएगा ना, ठीक है ना।
यस सर।
अब और एग्जाम्पल देखो, क्योंकि देखो इसमें ना कोई ऐसे रट्टे वाला रूल नहीं है कि हमेशा ये चलेगा, सोचने पे डिपेंड करता है, क्वेश्चन पे डिपेंड करता है। जैसे एक और एग्जाम्पल देखते हैं, सपोज सिचुएशन ऐसे है, समझने पे ध्यान देना बेटा, ये रट्टे वाला कुछ पोर्शन नहीं है, ये इंटरेस्टिंग सोचने वाला पोर्शन है।
यहाँ पे आपके पास दो पुलीज हैं, एक पुली इधर से एक वेट टांग देते हैं टेन के जी, ये इधर गया, इधर एक और पुली, इसको बाँध देते हैं ऊपर, ये बन गया, और ये नीचे यहाँ पे एक्ट कर रहा है, लेट्स से फाइव के जी। पुलीज मासलेस ले लेता हूँ इस क्वेश्चन में, पुली का मास लो मासलेस लो फर्क नहीं पड़ता, एक्सेलरेशन पे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वो इक्वेशंस वगैरह में फर्क पड़ेगा सिर्फ। ये आपके पास सिचुएशन है। अगेन आपने यहाँ पे क्या किया, टॉप पे इसको हैंग कर दिया, बाँध दिया, तो ये भी मोशन क्या हुआ, Constrained Motion। अब आ जाते हैं पहले इसकी एक्सेलरेशंस पे, प्लीज ध्यान देना। इस लेंथ को मैंने एल वन बोल दिया, इसको एल टू बोल दिया और इसको एल थ्री बोल दिया। L one, L two, L three, total length same रहेगी। फर्स्ट लेंथ में मान लिया ये ए ब्लॉक बोल दिया, इसको मैंने बी ब्लॉक बोल दिया। ऑब्वियसली नजर आ रहा है मुझे कि ये टेन के जी नीचे जाएगा, ये ऊपर उठेगा, ये बात क्लियर होती है। टेन के जी नीचे गिरेगा तो ये सिस्टम ऊपर उठेगा, उल्टा भी मान सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, नेगेटिव आ जाएगा आंसर, बट कायदे से जो समझ में आ रहा है वो मानो। ये मान लिया let A moves down by x one length, x A length, and B and pulley, pulley two, pulley two goes up by x B length. अब आप मुझे बताओ फर्स्ट सेक्शन में कितना लेंथ में चेंज आएगा, फर्स्ट सेक्शन में कितना लेंथ में चेंज आएगा आप बताइए। ये ब्लॉक नीचे जा रहा है, ये ऊपर उठ रहा है, तो फर्स्ट पहले इतना है, जब ये नीचे जाएगा तो कितना चेंज आएगा,
Sir positive X A.
Plus X
plus x ए, क्योंकि ये एडिशन वाला है, बिल्कुल सही। अच्छा सेकंड सेक्शन में बताओ कितना होगा, डेल्टा एल टू कितना होगा। ये ऊपर जाएगा सिस्टम, यहाँ से ये हिल नहीं रहा, ये ऊपर जाएगा तो ये वाली लेंथ कम हो जाएगी, बिल्कुल सही, minus X B, perfect, very good.
minus X
इसी तरह थर्ड सेक्शन पे आओ, ये ऊपर जा रहा है तो इसकी लेंथ घटेगी, तो डेल्टा एल थ्री कितना हुआ, माइनस एक्स बी, बिल्कुल सही, perfect, very good. X A minus X B minus X B कितना हुआ, जीरो के बराबर, तो एक्स ए किसके बराबर आ गया, ट्वाइस ऑफ एक्स बी के। डिफ्रेंशिएट करो, वेलोसिटी ऑफ ए आ गया ट्वाइस वेलोसिटी ऑफ बी, दोबारा डिफ्रेंशिएट करो, एक्सेलरेशन ऑफ ए आ गया ट्वाइस एक्सेलरेशन ऑफ बी। इसका मतलब अगर बी ए एक्सेलरेशन से ऊपर उठता है तो ए टू ए एक्सेलरेशन से नीचे जाएगा। क्या यहां तक समझ में आता है अच्छे से?
Yes sir.
Yes sir.
Yes.
अब आ जाते हैं इसकी इक्वेशंस पे। इक्वेशंस के लिए पहले फोर्सेस मार्क करते हैं। टेन जी नीचे, टी वन, टी टेंशन इधर, एक ही स्ट्रिंग है, टी टेंशन से काम हो जाएगा। नहीं, ये दूसरी को टी टू ले लूंगा बाद में। ये भी टी ऊपर, ये भी टी ऊपर, इधर टी डैश, इसके ऊपर टी डैश, फाइव जी, और वेट नहीं है पुली का। अब आ जाओ ए इक्वेशंस पे। फॉर ए, ए के लिए एफबीडी बनाता हूं। ए के लिए टेन जी नीचे, टी ऊपर, सिस्टम जा रहा है नीचे टू ए एक्सेलरेशन से। तो इक्वेशन बताओ इसकी क्या बनेगी? Down force minus up force equal to net force, यही बनेगी। नीचे की तरफ कौन है? टेन जी, ऊपर की तरफ कौन है? T equal to M A. Mass कितना है? टेन, एक्सेलरेशन इसकी कितनी है? टू ए। ये हो गई इसकी फर्स्ट इक्वेशन। अब आ जाओ पुली, पुली टू के लिए, सेकंड पुली जो लगी है ये वाली, इसकी एफबीडी बनाओ। इसका टी डैश नीचे, टी और टी, दो टी ऊपर, और इसका मास नहीं है, इसकी एक्सेलरेशन ऊपर है। कितनी एक्सेलरेशन? ए एक्सेलरेशन ऊपर। इसका मास नहीं है, इसकी एक्सेलरेशन ऊपर है। क्या ये बात समझ में आती है? इसका मास नहीं है पर इसकी एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ है, ठीक है।
Yes.
इसकी एक्सेलरेशन जो है वो कहां है? ऊपर की तरफ है। तो अब आप क्या करोगे, क्योंकि मास नहीं है, क्योंकि मास नहीं है तो अब आप इसकी इक्वेशन क्या बनाओगे? Up force minus down force equal to net force. Net force zero, क्योंकि मास नहीं है ना, एक्सेलरेशन होने से क्या फर्क पड़ता है? जब एम ही नहीं है तो एम ए कहां से आएगा? क्या ये, ये बात समझ में आती है बेटा?
Yes sir.
M नहीं है तो एम ए नहीं होगा, एम नहीं है तो एम ए नहीं होगा, इसीलिए ये इक्वेशन बन गई सेकंड। आ जाते हैं थर्ड पे, for pulley, for mass two, for B second mass, इसकी इक्वेशन क्या बनेगी? ये ऊपर जा रहा है, टी डैश नीचे है फाइव जी और सिस्टम ऊपर ए एक्सेलरेशन से, इक्वेशन बनी T dash minus five G equal to five A. Got it?
T dash minus five G equal to five A. ठीक, तीन इक्वेशन तीन वेरिएबल, तीन इक्वेशंस तीन वेरिएबल सॉल्व करो। फर्स्ट और थर्ड से वैल्यू निकालो। फर्स्ट से, फर्स्ट से वैल्यू निकाल देते हैं टी की। क्या बना इक्वेशन इसका? Ten G minus twenty A. Third से टी डैश की, टी डैश आया five G plus five A. Substitute one and three in two, आपके पास टू टी, टू टी मतलब twenty G minus forty A minus T dash या equal to T dash equal to five G plus five A. A की वैल्यू कितनी आई? Forty five A is equal to fifteen G, acceleration आ गया जी बाई थ्री। ए आया जी बाई थ्री, एक बॉडी की एक्सेलरेशन आ गई, दूसरे की तो डबल ना। समझ में आता है बेटा? सबको क्लियर है अच्छे से बेटा यहां तक?
Yes sir.
No problem? किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत बेटे?
No sir.
Excuse me
जी बेटा बोलिए।
सर, एक बार दोबारा बता दो ये जीरो कैसे आया? पुली टू में।
पुली टू में बेटा मास नहीं है ना पुली टू का।
यस।
जब, अ, राइट साइड पे क्या होता है बच्चे, एम ए होता है कि नहीं होता?
हाँ जी।
जब एम ही नहीं है तो एम ए जीरो होगा ना।
ओके।
अगर मास ऑफ पुली दिया होता तो फिर उसको भी लेते, अभी नहीं दिया हुआ। ठीक है,
Okay sir, thank you.
ठीक है। एक और देखो फिर इसी बात पे एक और क्वेश्चन देखते हैं। सपोज सिचुएशन ऐसी है, अब थोड़ा देखने में खतरनाक है फुद्दू सा, ये ग्राउंड आपके पास है एक ए मास बहुत बड़ा, ए ऑब्जेक्ट, ए ऑब्जेक्ट मान लिया ये है फाइव के जी का, एक बी ऑब्जेक्ट यहां पे एक बी ऑब्जेक्ट टेन के जी का। अब सिस्टम ऐसे है, यहां पे ये वॉल है, इधर से रस्सी बंधी हुई है, एक पुली, एक और पुली, एक और पुली, इस तरह से सेटअप है। और, अ, एक लास्ट पुली लगा के उससे जोड़ देते हैं, जगह पूरी हो जाएगी। छोटी हो गई, छोटी पुली। ये ऐसे अटैच्ड है सिस्टम। सिचुएशन समझ में आई? और आप इसको राइट साइड पे फोर्स लगा रहे हो, लेट्स से आपने फोर्स लगा के 10 न्यूटन की फोर्स लगाई है। सिचुएशन समझ में आई? ये मल्टीपल पुलीज लगी हुई हैं, मल्टीपल पुलीज लगे हैं, आप इसको राइट साइड खींच रहे हो तो ये वायर खींचेगी, ये खींचेगी तो ये इसको खींचेगी, तो ये सिस्टम भी आगे जाएगा। अब पहले तो एक्सेलरेशंस का वो निकालना पड़ेगा, किसकी कितनी होगी। Let A moves by X A towards right hand side, B moves by X B towards right hand side. A right side जा रहा है, बी भी राइट साइड जा रहा है। मान लिया ये राइट साइड गया एक्स ए, ये राइट साइड गया एक्स बी, ठीक, यही मानते हैं हमेशा। अब आपको बा-, बात करनी है इसकी एक्सेलरेशंस की। एक्सेलरेशंस के लिए वायर्स पे डिफरेंट लेंथ पे आ जाओ। ये लेंथ एल वन, ये L two, L three, L four, L five, पाँच सेक्शंस हैं। अब आप मुझे सोच के बताओ डेल्टा एल वन कितना होगा। गलत ही होगा ज्यादा से ज्यादा, सोच के बताओ डेल्टा एल वन कितना होगा, जल्दी बताओ बेटा। दिव्यजोत, कोई, कोई वाइल्ड
सर अगर पूरा सिस्टम आगे मूव कर रहा है तो ऐसा हो सकता है कि नहीं नहीं चेंज हो?
नहीं हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता, बट अभी गिवन डाटा के हिसाब से कितना आगे होगा या पीछे होगा या क्या होगा। अगर आप इसको आगे खींच रहे हो तो यानी ये इसकी सिर्फ इस लेंथ की बात कर रहा हूं, सिर्फ इस लेंथ में, सिर्फ इस लेंथ में मूवमेंट इस एंड पे आएगी या इस एंड पे भी आएगी? इस एंड पे तो कंस्ट्रेंट है, मूवमेंट सिर्फ इस एंड पे आएगी। तो ये जब आगे जाएगा तो ये वाली लेंथ बढ़ेगी 101%। कितनी बढ़ेगी बेटा? एक्स बी बढ़ेगी कि नहीं बढ़ेगी?
सर एक्स भी लेंथ बढ़ेगी।
बिल्कुल। तो फर्स्ट सेक्शन में आगे जाने से एक्स बी लेंथ बढ़ेगी, सेकंड सेक्शन में कितनी बढ़ेगी?
अब सेकंड सेक्शन दोनों के साथ कनेक्टेड है। देखो सेकंड सेक्शन इस वाले पुली के साथ भी है और इस वाले पुली के साथ भी जुड़ा हुआ है। जो सेकंड सेक्शन है, जो सेकंड सेक्शन है वो दोनों पुलीज के साथ जुड़ा हुआ है। फर्स्ट सेक्शन सिर्फ पहली पुली के साथ जुड़ा हुआ था, दूसरी पुली के साथ नहीं जुड़ा हुआ था, दूसरी बॉडी के साथ नहीं जुड़ा हुआ था, वो वॉल के साथ जुड़ा हुआ था। सेकंड सेक्शन दोनों पुलीज के साथ जुड़ा हुआ है। तो अगर ये राइट साइड खींचता है, ये राइट साइड खींचता है, तो बी का एडिटिव इफेक्ट हुआ, बी की लेंथ बढ़ेगी,
Sir minus X A.
बिल्कुल ये राइट साइड जाएगा तो इधर डिक्रीजिंग इफेक्ट हुआ तो माइनस एक्स ए। परफेक्ट, बात समझ में आई? दोबारा सुनो, मैंने बोला ये लेंथ है, ये इसको राइट साइड खींच रहा है तो ये इसकी लेंथ को बढ़ा रहा है, प्लस एक्स बी, ये इसको लेफ्ट साइड ले जा रहा है तो ये इसकी लेंथ को कम कर रहा है तो minus X A. Similarly third section वो भी ये आगे खींच रहा है, ये कम कर रहा है, X B minus X A. Fourth section वो भी, फिफ्थ सेक्शन भी, डेल्टा एल फोर भी X B minus X B और delta L five B X B minus X A. Total सबका सम कितना हुआ? जीरो। ऐड करो सबको, पांच बार एक्स बी जुड़ा is equal to four times X A. Differentiate करूंगा, five times velocity of B, four times velocity of A. दोबारा differentiate, five times acceleration of B is four times acceleration of A. मतलब ए की एक्सेलरेशन फाइव बाय फोर है बी की एक्सेलरेशन से। तो अगर आप बी की एक्सेलरेशन को ए मानते हो तो ए की एक्सेलरेशन होगी फाइव बाय फोर ए। क्या ये समझ में आता है?
Yes sir.
ठीक, अब आ जाते हैं इसकी इक्वेशंस पे। अब आ जाते हैं इसकी इक्वेशंस पे, टेंशंस पे। ये टेंशन टी, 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 ये टेंशन टी। ए पे आओ, बी पे आओ। बी की इक्वेशन, बी पे राइट साइड फोर्स कौन सी है? टेन न्यूटन। माइनस लेफ्ट पे कितनी फोर्सेस हैं? एक, दो, तीन, चार, पांच tensions is equal to M A. मानते हो?
राइट साइड फोर्स कितनी है? 10 न्यूटन। लेफ्ट पे फोर्स कितनी है? एक, दो, तीन, चार, पांच tensions equal to M A. Mass कितना? 10, एक्सेलरेशन ए। मानते हो बेटा यहां तक?
Yes sir.
बाकी भी सब बच्चे?
Yes sir.
अब ए पे आ जाओ, ए की बात करते हैं। अगर मैं ए की बात करता हूं तो अब ए पे देखो कितनी टेंशन है। ए पे डायरेक्टली लगने वाली टेंशन है 1, 2, 3 और 4, चार हैं। फोर टी माइनस कुछ भी नहीं इक्वल टू एम ए, इसका मास है 5, acceleration five by four A. क्या दो इक्वेशन दो वेरिएबल सॉल्व हो सकते हैं? इक्वेशन समझ में आती है? सॉल्व कैसे करोगे? फर्स्ट सेकंड वाले से टी निकाल के फर्स्ट में सब्सटीट्यूट कर दो। Got it?
Yes sir.
सबको अच्छे से क्लियर है? करते हैं, सॉल्व करते हैं इसको। मैंने क्या बोला? सब, इससे टी निकाल लो। टी की वैल्यू कितनी आई? 25 by 16 times A. Number 2, number 1, substitute 2 in 1। Second को फर्स्ट में सब्सटीट्यूट करें। 10 minus five T one twenty five by sixteen A is equal to ten A. Right side ले जाओ, 10 is equal to 10 plus one twenty five by sixteen times A. A आ गया 160 divided by 285 metres per second square. Calculate कर लो पॉइंट्स में, ठीक है। ये ए किसकी एक्सेलरेशन आई? बी की, तो ये आ गई बी की acceleration 160 by 285 metres per second square. तो ए की एक्सेलरेशन कितनी होगी? ए की एक्सेलरेशन होगी इसका five by four times, five by four times 160 by 285 metres per second square. A की वैल्यू को बैक सब्सटीट्यूट करोगे टी निकल जाएगा, ए को बैक सब्सटीट्यूट करोगे टी आ जाएगा 25 by 16 times A, that is 160 by 285 newton. Logically clear? Logically समझ में आया?
Yes sir.
ठीक है। सो आज करना क्या है, अभी इसके मैं और क्वेश्चंस कराऊंगा, अभी अभी और कुछ वैरायटी कराऊंगा, दो चार। आज मैंने आपको ऐसे क्वेश्चन कराए जिसमें सिर्फ एक ही स्ट्रिंग थी, अगली क्लास में मल्टीपल स्ट्रिंग्स भी कराऊंगा, उस पे आएंगे। पहले आ जाते हैं आज के होमवर्क पे, ज्यादा नहीं है, थोड़ा सा ही दे रहा हूं। असाइनमेंट बुकलेट खोलेंगे, आज का होमवर्क लिखेंगे इसी ऑर्डर में। सबसे पहले रिपीट करेंगे जितने भी क्वेश्चंस आज किए हैं, जितने आज हमने किए हैं रिपीट करेंगे एक एक क्वेश्चन को ध्यान से पूरे स्टेप्स के साथ। दूसरा, असाइनमेंट में, असाइनमेंट में क्वेश्चंस हैं टॉपिक नंबर 5.18, इसमें मात्र तीन क्वेश्चन हैं, थ्री क्वेश्चन हैं, और उस टाइप के एक एक हम आज कर चुके हैं ऑलरेडी। ये तीन क्वेश्चंस हैं सिर्फ, ये अटेम्प्ट करना है। बट सबसे पहले जितने मैंने आज आपको अभी क्लास में कराए हैं वो क्वेश्चंस अच्छे से दोबारा करना है, एक एक क्वेश्चन को ध्यान से रिपीट करना है, ठीक है। Thank you very much.